हेलो दियर स्टूडेंट्स वेलकम टू विस्केज ऑनलाइन प्री स्कूल आज है आपका डे 14 और हम आज की क्लास स्टार्ट करते हैं पहले प्रेश जरूर कर लीजेगा चलिए पहले आज आप आज की डेट लगाएंगे अब देखते हैं हमें क्या करना है लॉंग एंड शॉ ओरेंगा था उसमें में आपको डिफरेंस बताया था बिट्वीन लॉंग है तोल दोनों का मतलब होता है लंबा यसjin तरीकी से मेश करने के काम आती है ऐसे औजेक्स जो वर्टिकल रहते हैं ऐसे चीज़ों के लिए हम टॉल वर्ड यूज करते हैं ठीगे तो जैसे एरोपलेन है एरोपलेन ऐसे तो नहीं रहता ऐसे रहता है ना इस तरीके से देखें इमेच में भी ऐसे है horizontal है तो इस airplane को हम tall नहीं कहेंगे हम क्या कहेंगे long कहेंगे ठीक है तो देखते हैं क्या करना है color green to long and pink to short तो इसमें हमारी coloring activity भी है and long and short से related activity भी है आपको दो airplanes दे रखे हैं इन में से जो short है उसे आप pink color करेंगे and जो long है उसे आप green color करेंगे तो बचो long means लंबा तो कौन सी airplane लंबी नजर आ रहे है आपको this one ये long है तो इस इस airplane को आप green color करेंगे okay and short airplane कौन सी है छोटी ये है okay so इसे हम pink color करेंगे ठीक है तो देखे हमारा pink and green दोनो color recognition भी हो गया and हमारी long and short की activity भी हो गई okay तो ये आपकी first work sheet थी second work sheet में आते है water melon activity so अब आज हम कौन से fruit के बारे में पढ़ेंगे water melon okay so water melon activity में करना क्या है हमें color the watermelon हमें सिफ water melon को color करना है okay देखिए नीचे आपको picture दे रखिए कि water melon का color क्या होता है मतलब कैसा दिखता है water melon और उसमें आपको फिल करना है black strips आपको अल्रेडी दे रखिए आपको बस green color करना है तो जहां जहां white portion है ना बचो आपको वहां पे green color करना है और कौन सा green color करना है light green color देखिए यहां पे light green दे रखा है तो आपको light green color फिल करना है जानते है water melon जो है यह fruit कौन से season में आता है summer season में गर्मियों में आता है ठीक है गर्मियों में इसका use किया जाता है और यह जो है वो हमारी body में पानी की water की कमी को पूरा करता है ओके यह एक water filled fruit है जिसमें बहुत सारा पानी होता है धेर सारी मात्रा में पानी होता है तो summer में water melon खाना ही चाहिए ओके सो यह summer season का fruit है गर्मियों का fruit है जैसे अभी जो है अभी rainy season स्टार्ट हो गया है तो और अब winter आ जाएगी तो अभी watermelon नहीं आता है क्योंकि summer season जा चुका है ठीक है बच्चों तो watermelon से summer में मिलता है और यह बाहर से green and black color का होता है अंदर से जब आप इसे open करेंगे तब यह red color क होता है रेड या फिर pinkish ओके इस color का आपको नजर आएगा watermelon इसके अंदर काफी सारे seeds होते हैं okay watermelon seeds होते हैं okay उन्हें निकालकर then watermelon का जो pink and red part होता है flashy part वो खाया जाता है ठीक है और यह काफी healthy fruit है और जितने भी seasonal fruits होते हैं हमें सब खाने चाहिए जैसे apple mango यह सब बहुत जरूरी होते हैं उसी तरीके से watermelon भी बहुत important होता है तो watermelon को color कर दीजिए का ओके सो आज की वीडियो में इतना ही thanks for watching